हेलो दोस्तो हम सभी अक्सर बीमार हो जाते हैं और उस दोरान हम डॉक्टर के पात जाते हैं या केमिस्ट के पात जाते हैं और टेबलेट लेते हैं यानि कि हम सभी ने कभी ने कभी टेबलेट जरूर खाई होती है लेकिन अगर आपने ध्यान दिया हो तो आपने देखा होग को दो पार्ट में करके और उसके पावर को कम करके खा सके और आपको पता दू कि ये लाइन हमें ज्यादा तर सिर्फ हाई पावर के टेबलेट में ही देखने को मिलता है जिससे कि अगर हमें कम पावर के टेबलेट की जरूरत हो तो हम उसे हाप या बीज से तोड़ के खा सके जैसे माल लीजिए आपने कोई टेबलेट ली है जो 1000 mg की है और डॉक्टर ने आपको 500 mg लेने को कहा है तो ऐसे में आप उसे हाप करके लेंगे एक बात और ध्यान देने वाली है कि जिन medicine टेबलेट पर यह लाइन नहीं होती उन medicine टेबलेट को आपको हाप करके नहीं खाना चाहिए तो आप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि दवा की टेबलेट पर एक सीधी लाइन क्यों होती है आसा करते हैं या जानकारी आपको पसंद आई होगी तो गाइस अगर आप लोगों को या वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करो, सेयर करो और कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए धर निवाद जय हिन जय भारत